यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आतमी की Hungarian Army और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंफर्म था कि 1940 में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसने गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैं बनाना है बेस्ट बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस्ट शूटिंग है सिर्फ दो साल का फ़र्ट 1938 में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चलरा था क्योंकि वो आर्मी में था, तो एक एक्सिलेंट हो गया उसके उसी हाथ में, जिससे उसने गोल्ड मेडल जीदना था, उसमें एक हैंड ग्रिनेट फट गया और वो हाथ चला गया जो उसका सपना था, जो फोकस था, सब खत्म उसके पास दो रास्ते थे, एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिल्गी रोता रहे और कहीं जा करके छुप जाए या अपना जो गोल्ड था, जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ कर गया रखिए तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था, जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में? एक लेफ आइंड एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के ले और सही एक महीने बाद और में ट्रेनिंग शुरू करते ही साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के 1939 में वो वापिस आया नाशनल चैंपियंशिप्ट हो रही थी मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे बिस्टो शूटर्स थे वहाँ पर उन्होंने जहां करके उसको कमराचुलेट किया जहां कि यार देखो ये होता है जजबा ये होती है स्पोर्ट्चमेंट स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने नहीं आया है तुम्हार साथ कॉंपीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ तयार हो जो और कॉंपेटिशन हुआ बाकी सब वहाँ पर जितने भी लोग थे वो पॉंपीट कर रहे थे अपने बेस हैंड से यह कॉंपीट कर रहा था अपने ओनली हैंड से ओनली हैंड से कौं जी था गां नी रोपाई लेकिन वो यहां नहीं रुपा है इसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं इस पूरी दुनिया का बेक्श शूटिंग है बनाना है उसनमना सारा फोकुस उठा करके डाला नाइंटीन फॉर्टी पे जब उलम्पिक्स होने वाले थे लेकिन नाइटीन फॉर्टी पे उलम्पिक्स काशल हो एंटीन फॉर्टी से लोगिज़िग व्लग वर्टी था व्लग वाली पेसले पेस्टेन शूटर अपीट कर रहे थे अपने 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 अप्रेश्टाइब कर रहा था और कौन जी था लेकिन वो तब भी नहीं रुखा नेकिन वो तब भी नहीं रुखा 1952 Olympics दुबारा कॉंपेट लिया उसने और इस बार गोल्ड मेडल काँ जी था गहर लीड चार साल बात दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया Olympics इस पर्टिकलर कॉंपेटिशन में उससे पहले किसी भी अट्लीट ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीते अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी पहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नबी लिस्ट है उसी तरफ विनर के पास चले जाओ उसके पास में हजार वजे होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वजे होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा झाल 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 झाल